पूड़ी वर्ड आज हमाया एक बड़ी स्पेशल जगह पे फरीदाबाद में प्रीदाबाद में हमाया हंगर विंक्स की आउटलेट पे यहाँ पे एक तो कॉम्बोज इनके बहुत अच्छे है जो 99 वले वेज फ्राइड राइस वेज मंचूरियन और बहुत कुछ है मैं आपको भी दिखाता हूं भी क्या क्या है और इनके जो बहुत ज़्यादा स्पेशल मटन मॉमोज है ग्रेवी वले मटन मॉमोज हम आपको व पूड़ा मार्किट फरीदाबाद में एंड यहाँ पे कार पार्किंग और बाइक कार पार्किंग की भी काफी जगह है और फैमिलीज आके भी यहाँ पे इंजॉय कर सकती है फैमिलीज के लिए भी यह बहुत एक अच्छा उप्षेन है जैसा कि आप देख सकते हैं इनके बहुत ही बढ़िया बाहर सीटिंग है दस से पंदरा लोगों के लिए एंड इनकी एक बेस्मेंट में भी सीटिंग है आप जैसे कि वीडियो में देख सकते हैं तो चलो अब आपको फूट ट्राइक करके दिखाते हैं कि इनका फूड कैसा है तो यह है हंगर विंग्स के मैनेजर तो अलो धर एंड सर मैं पूछता है कि हंगर विंग्स की लोकेशन और टाइमिंग क्या है आप टाइमिंग और लोकेशन अगर बता रहे हैं हमारा हम्जोगी फूड रस्ट है वह सक्टा 16 की हुड़ा मार्केट में है पाइदाबाद में और एक हमारा दूसरा ओटेड़ जो जाथपूर फाइड़ी में है और हमारी टाइमिंग से हैं 12 नून से स्टाट हुते हैं परकेशन से 11.30 तक हम सविस प्रवाइड करते हैं सर जो आपका सिस्टेम है वो सारा जोमेटर और स्मिगी के भी वहने सुझा क्या है हम जोमेटर, स्मिगी और डिलिवरी भी हम प्रवाइड कराते हैं हैं मतलब मतलब बन किलोमेटर चार्ज़ आप बता दीजिहें और कितने ए्रिया सकते हैं मतलब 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 मिलिमम मुड़ने के दायरे में डिलिवरी देनी हो तो आपको स्क्रीन पर नंबर दिख रहा होगा उस नंबर पर इनको कॉंटेक्ट कर सकते हैं और शर आप यह बताईए कि आपकी जो हंगर भी है यहां पे स्पेशल आइटम्स कहते हैं स्पेशल जैसे कि अभी मेरे मारे मारे माम बसे कापी कॉमिटी में सेल आउत होता है प्लस हमा पास थालीज है हमारे वाराइडी आप मॉमोस है वारे बर्गर सें राइस हैं जो राइस हैं ग्रेवी जो आपके फिर जो मॉमोस करके जो है पहली बार सुने तो आज बोफ राइक करते हैं बढ़िया से मटन मोमोस और कोई भी जो कंबो लगवा दी आपको सारे मटन स्पेशल ग्रेवी मॉमोस है तो जैसा कि आप देख सकते हैं खाना हमारा आ गया है और यह देखिए कि यह है क्रिस्पी चिकन बर्गर क्रंची एंड क्रिस्पी चिकन बर्गर बहुत ही अच्छा लग रहा है प्रेजनेशन बहुत बढ़ी है और यह मंगाए हैं हमने दो कॉंबोस जिसमें हैं और मैंने एक वेजिटेरियन कॉंबो अमग हुआ है है एक अमग हुआ है मैनेू चिली चिकन ओम्भो with वेज फ्राइड राइस इनके सुपर स्पेशल मटन मोमोज इन ग्रेवी इसका नाम एन्लीवर मेनूर मेह है हंगर्व मटन ग्रेवी क्रेवी मॉमोज. तो चलिए अब अब फूड को करते हैं ड्राई पहले में ड्राई करूंगा चिली चिकन चिली चिकन बहुत ज़्यादा बड़ी है टेंगी व्लेवर है स्पाइसी है एंड चिकन बहुत यची तरह से कुप किया गया है प्राई ड्राई का भी बहुत अच्छा फ्लेवर है और गार्लिक फ्लेवर मेलको थोड़ा आरहा है इसमें फ्राइड राईme जो की अभर पार्नी कररहा बहुत बडिया लग रहा है और यह बहुत ही अच्छी तरह से यह तो आपर रेटिंग कीad देख सकते तो पे स्क्रीन पे भी मैं इसको चिली चिकन वाले को कितनी रेटिंग दे रहा हूं ओवर ओल चिली चिकन विद् फ्राइड राइस आप ट्राइ कर सकते हैं बहुत अच्छी उप्शन है तो अब हम ट्राइ करते हैं इनका वेजेटियरियन वेज मंचूरियन कॉम्बो थोड़ा से मिक्स कर लेते हैं मंचूरियन का भी टैंगी फ्लेवर है बहुत अच्छा है स्पाइसी बिल्कुल भी नहीं है और मैं ओवर ओल मंचूरियन का फ्लेवर बहुत इच्छा है फ्राइड रेस का मैंने पहले आपको बताई दिया है फ्राइड रेस इसमें बहुत अच्छी है और इसमें जो इन्होंने फ्रेश घनिया डाला है मंचूरियन में वह बहुत ज्यादा अच्छा टेस्ट दे रहा है फ्रेशनेस उसकी मतलब पूरी मतलब फूल अच्छा फ्लेवर दे रही है कोरियाडर की फ्रेशनेस और यह जो स्परिंग अनियन यह भी बहुत अच्छा फ्लेवर दे रहे है मंचूरियन वाले कॉंभो के मुझे बेस्ट पाड़ इनका मंचूरियन रहा है मंचूरियन बहुत ज्यादा टेस्ट ए अफ्ट्री अप डेफिनेटली मंचूरियन ट्राइ करतेंगें जो मेरे वैजेटिरियन दोस्स आ रहे हैं अपे वह प्लील एक रates मंचूवीन वानब ट्राइ करेंगे देखें तो अब हम टेस्ट करने वाले हैं इनका करची क्रिस्पी बर्गर आप देख सकते हैं अभी बर्गर कितना बढ़िया तरह से कुक डेंड पूरा जूसी है एंड मैं यह फर्स टाइम ट्राइ कर रहा हूं तो मेरे लिए एक बहुत लए एक्स्पीरियंस है यह भी जो बटन मोमोज है यह भी फर्स टाइम एक्स्पीरियंस है और यह भी है तो चलो इसको ट्राइ करते हैं मेरे पेस वर्स नहीं है इतना जियादा टस्टी है यह बहँ ज़दा बढ़ी है जो इसमें सॉस ड़े किया है ऑर उसका फ्लेः बहुत बढ़ी है और जो चिकन है उब बहुत ज़दा अच्छे से कुट ड़े भी मुझ में जाके बुल रह चिकन इतना अच्छा पका हुए और जो चीज डादा थे इन्होंने चीज का फ्लेवर भी बहुत जादा बढ़िया आ रहा है ओवर लॉल आई गिव दिस बर्गर अटेंड बहुत जादा बढ़िया यू मस् ट्राइड दिस अबड़िया बढ़िया रहा है तो अब है सबसे में डिश जिसके लिए मैं बहुत ज्यादा एक्साइटेड था साथ में अपने रुमाली रोटी भी ऑडर किया है क्योंकि ग्रेवी वाली डिश है इसलिए और यह है इनके हंगर स्पेशल मटन मॉमोस इन ग्रेवी यह उपर से जो मूल बटर डाला हुआ है तो यह मॉल बटर लूँगा थोड़ा सा थोड़ा सा इन लव बटर अब फ्रेग्रेंस बहुत जादा बड़ी आरी है इसकी मैं थोड़ी सी बड़ी बाइट लूँगा क्योंकि मैं चातों कि एक पर सारे फ्लेवर एक बार में ही मू में आजाए ओ माई गॉड आप देख सकते हैं भी जो मटन है वो कितना ज्यादा बढ़िया फिलिंग की गई है मटन की धनिया इसमें प्यास भी है और फिलिंग पूरा फिलिंग से बरा हुआ है और अभी करते हैं इसको टेस्ट और यह नहीं लग रहा था अब हम मोमोस तोड़ने में थोड़ी फोर्स लगती है यह ऐसे था भी हाथ लगाया विटूड दया चलो करते हैं अब इसको टेस्ट ग्रेवी का तो फ्लेवर है वो बहुत ही युनीक है ऐसी ग्रेवी मैंने कभी निखाई पहले मुझे लग रहा था कि बटर चिकन जैसी ग्रेवी होगी पर वैसा नहीं है बहुत ग्रेवी का टैंगी मीठा सभी फ्लेवर जैं ग्रेवी में बहुत अच्छा फ्लेवर आ रहा है ग्रेवी का और जो मेन पार्ट है इनका मॉमोज बहुत अच्छी तरह से अंदर से कूग नहीं जो मटन है वो बहुत अच्छी तरह से कूग गिया गया और मॉमोज इस डिश की जान है और जो पर पनीर डाला हुआ नो उसका भी एक इंडविजुण टेस्ट आ रहा है पनीर का भी तो मेरे को तो यह भी मलब बहुत ज्यादा अच्छी लगी बाकी आपको स्क्रीम पर रेटिंग दिखी रहे होगी और चलो अब करते अपना फूल इंजोए एंड अभी तो गैस खाना मुने खा लिया एंड़ खाना चारों चीजे बहुत अच्छा थी आज मैंने दो नेट च बिशिब्चाय द्व लेंगशा म sums कैक सब्सक्राइश खाना गई यूउज मैं मिलेंगे प्नीर क पिर्ले का किरका मेंट होना इंट क्या इन तेचन को पते सतर्थ होपको बीडियो पस DAC ौह ऑन अगर क्वार मृट खाना करा चाते और अच्छे वाला और यह आपकर ऑना फ झाल